गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं SUDARSHAN KUMAR आपका अपना channel S M I T I zone में फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इलेक्ट्रिक पावर ट्रांसमिशन चैप्टर के कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न के बारे में बताऊंगा जो आपके uppcl tg-2 exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। साथ ही साथ वैसे विद्यार्थी जो सेमेस्टर या एनुअल का एग्जाम दे रहे हो उनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव का जो कलेक्शन लिया गया ये अरिहंत बुक से लिया गया और मेरा हर संभव प्रयास है कि आप लोगों को अरिहंत बुक का कंप्लीट सॉल्यूशन करा दूं। तो चलिए हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक। जो देखिए एक्शन नंबर को सॉरी क्वेश्चन नंबर एक क्या कर रहा है कि डीसी की अपेक्षा एसी पारेषण प्रणाली का मुख्य लाभ है। देखिए डीसी की अपेक्षा एसी पारेषण प्रणाली पूछ रहा है। एसी पारेषण का अर्थ होता है ट्रांसमिशन सिस्टम। डीसी की अपेक्षा एसी की पारेषण प्रणाली का मुख्य लाभ क्या है? तो डीसी की अपेक्षा एसी की पूछ रहा है। तो डीसी की अपेक्षा जब एसी की पूछ रहा है तो इसका मुख्य लाभ ये होता है कि निम्न लागत पर पारेषण। एसी क्या होता है? एसी के लिए हमको बहुत कम लागत की लागत की आवश्यकता पड़ती है। दूसरा कह रहा है सरल वोल्टता परिवर्तन परिवर्तन। तो हम क्या करते हैं कि एसी पारेषण को आसानी से हम कम और बेस कर सकते हैं, वोल्टेज को अप और डाउन कर सकते हैं, स्टेप अप और स्टेप डाउन कर सकते हैं, यानी सरलता से वोल्टता परिवर्तन। और सी नंबर में कह रहा है सरलता से डीसी परिवर्तनीय, और हम इसको आसानी से डीसी में भी परिवर्तन कर सकते हैं रेक्टिफायर के द्वारा एसी से डीसी में। तो ये भी मेरा ऑप्शन नंबर ये भी सही है कि एसी में निम्न लागत पर पारेषण होता है, सरलता से हम वोल्टता परिवर्तन कर सकते हैं, और सी में सरलता से डीसी परिवर्तनीय होता है, जो ऑप्शन नंबर डी सही है, जो ऑप्शन नंबर आपका डी सही है। चलिए दो नंबर क्वेश्चन देखिए। दो नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि विद्युत उत्पादन केंद्र में विद्युत उत्पादन के लिए प्रयुक्त अल्टरनेटर अधिकतम डैश वोल्टता पर कार्य करता है। देखिए कह रहा है विद्युत उत्पादन केंद्र में विद्युत उत्पादन के लिए प्रयुक्त अल्टरनेटर अधिकतम डैश वोल्टता पर कार्य करता है। अधिकतम कितने वोल्टता पर कार्य करता है इसके बारे में बताना है कि वो अधिकतम कितने वोल्टता पर कार्य करता है। जहाँ पे विद्युत का उत्पादन होता है तो वो अधिकतम जो है अलेवन के वी ए पे कार्य करता है, जो अलेवन के वी ए पे कार्य करता है। विद्युत उत्पादन केंद्र में विद्युत उत्पादन के लिए प्रयुक्त अल्टरनेटर अधिकतम डैश वोल्ट पर कार्य करता है, तो वो अलेवन के वी पर काम करता है, किलो वोल्ट पे। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है। तीन नंबर क्वेश्चन में कर रहा है सामान्य भूमि में वैद्युतिकी खंभों की भूमि में दबाई गई लंबाई होती है। कह रहा है सामान्य भूमि में वैद्युतिकी खंभों की भूमि में दबाई गई लंबाई होती है, कितना लंबाई होता है इसके बारे में बताना। सामान्य भूमि की बात कर रहा है तो खंभे की कुल लंबाई का छठा भाग। सामान्य भूमि में वैद्युतिकी खंभे की भूमि में दबाई गई लंबाई कितना होगा, तो खंभे की खंभे की कुल लंबाई का छठा भाग जो होगा वो भूमि के अंदर दबाई रहेगा, खंभे के कुल लंबाई का छठा भाग। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन को समझिए। चौथे नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि विद्युत वितरण सिरोपरी लाइन में आजकल, विद्युत वितरण सिरोपरी लाइन में आजकल डैश प्रकार के खंभे का प्रचलन है। किस प्रकार के खंभे का प्रचलन है इसके बारे में पूछ रहा है, तो उसके लिए होता है ट्यूबुलर खंभा, उसके लिए होता है ट्यूबुलर खंभा का प्रयोग करते हैं, जो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन में समझिए, पाँच नंबर क्वेश्चन को समझिए। पाँच नंबर क्वेश्चन में कह रहा है सिरोपरी लाइन में नंगे तारों की अपेक्षा चार कोर इंसुलेटेड केबल का प्रयोग करने का मुख्य लाभ क्या है। कह रहा है सिरोपरी लाइन में नंगे तार की अपेक्षा चार कोर इंसुलेटेड केबल प्रयोग करने का मुख्य लाभ क्या है। मुख्य लाभ के बारे में पूछ रहा है, तो मुख्य लाभ क्या है कि लाइन में अना अनाधिकृत लाइन में अनाधिकृत संयोजन लेने में कमी, लाइन में अनाधिकृत संयोजन लेने में कमी, जो ऑप्शन नंबर आपका बी सही है। पाँच नंबर क्वेश्चन में कह रहा था कि सिरोपरी लाइन में नंगे तार की अपेक्षा हम लोग चार कोर इंसुलेटेड केबल का प्रयोग करने का मुख्य लाभ पूछ रहा था, तो मुख्य लाभ यही है कि लाइन में अनाधिकृत संयोजन लेने में कमी होता है। छठा नंबर क्वेश्चन में समझिए, छठा नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि दो दो ट्यूबुलर खंभों के बीच रखी जाने वाली दूरी होती है। दो ट्यूबुलर खंभे के बीच रखी जाने वाली दूरी होनी चाहिए, तो कितना दूरी रखेंगे? दो ट्यूबुलर खंभों के बीच जो हम लोग दूरी रखते हैं वो दूरी रखते हैं 50 से 80 मीटर, 50 से 80 मीटर रखते हैं। दो ट्यूबुलर खंभों के बीच की दूरी रखी जानी चाहिए, यानी 50 से 80 मीटर। सातवां नंबर क्वेश्चन को समझिए। सातवां नंबर क्वेश्चन में कह रहा है ट्रिपल शेड यानी ट्रिपल शेड या चार शेड लटके हुए इंसुलेटर्स का प्रयोग किया जाता है। ट्रिपल शेड या चार शेड लटके हुए इंसुलेटर का प्रयोग किया जाता है। कहाँ पे हम लोग इसका प्रयोग करते हैं? तो ट्रिपल शेड या चार शेड लटके हुए इंसुलेटर का हम लोग प्रयोग करते हैं उच्च वोल्टता पारेषण लाइन में, उच्च वोल्टता पारेषण लाइन में, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। उसके बाद आगे चलिए, कहता है सीमेंट कंक्रीट खंभों का उपयोग, सीमेंट कंक्रीट खंभों का उपयोग डैश तक की जाने में किया जाता है। सीमेंट कंक्रीट खंभों का उपयोग डैश तक की लाइन में किया जाता है, डैश तक की लाइन में किया जाता है। तो हम लोग सीमेंट कंक्रीट खंभों का उपयोग 11 केवी में करते हैं, 11 केवी में करते हैं, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है, ये आपको बताना है कि कौन सा ये इंसुलेटर प्रदर्शित करता है, कौन सा ये इंसुलेटर प्रदर्शित करता है। तो ये इंसुलेटर प्रदर्शित आपका करता है, ये किस प्रकार का इंसुलेटर प्रदर्शित करता है, तो ये आपका होता है साइकिल टाइप का, जो ऑप्शन नंबर डी सही है। ये आपका जो है ना साइकिल टाइप का इंसुलेटर, इंसुलेटर प्रदर्शित करता है। ये फिगर साइकिल टाइप का इंसुलेटर प्रदर्शित कर रहा है। ये जो फिगर देख रहे हैं ये साइकिल टाइप का प्रदर्शित करता है, साइकिल इंसुलेटर है ये साइकिल, जो ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दस नंबर क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है। दस नंबर आपका क्वेश्चन कर रहा है, निम्न में से किस इंसुलेटर में तार को बिना लपेटे उसके निचले भाग में बने क्लिप में कसने की व्यवस्था होती है। निम्न में से किस इंसुलेटर में तार को बिना लपेटे उसके निचले भाग में बने क्लिप में कसने की व्यवस्था होती है। लपेटे बिना की बात की जा रही है तो वो सस्पेंशन इंसुलेटर होता है। सस्पेंशन, सस्पेंशन में ही हम लोग क्या करते हैं, तार को बिना लपटे उसके नीचे भाग में बने क्लिप में कसने की व्यवस्था होती है, तो वो सस्पेंशन इंसुलेस, इंसुलेटर होता है, जो ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर चलिए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कहता है कि हाई टेंशन ओवरहेड चालक को कतार में खड़े बिजली के खंभों पर सीधा रखने के लिए किस प्रकार का अचालक का उपयोग में लाया जाता है। देखिए, हाई टेंशन ओवरहेड चालक को कतार में खड़े बिजली के खंभों पर सीधा रखने के लिए किस प्रकार अचालक इंसुलेटर उपयोग में लाया जाता है, तो हम उसके लिए हम लोग लाते हैं पिन टाइप इंसुलेटर का। उसके लिए हम लोग पिन टाइप इंसुलेटर का प्रयोग करते हैं, जो ऑप्शन नंबर बी सही है। हाई टेंशन ओवरहेड चालक को तार सॉरी चालक को कतार में खड़े बिजली के खंभे पर सीधा रखने के लिए किस प्रकार का चालक का उपयोग करते हैं? तो वो पिन टाइप का करते हैं। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन की ओर चलिए। बारह नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या कर रहा है। बारह नंबर क्वेश्चन में कर रहा है निम्न कथनों पर विचार कीजिए। बारह नंबर में करा है निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक पे करा है गार्ड की तनन सामर्थ्य, गार्ड की तनन सामर्थ्य 635 किलोग्राम से अधिक होना चाहिए। गार्ड की तनन सामर्थ्य 635 किलोग्राम से अधिक होनी चाहिए। दूसरा कथन कर रहा है कि केज गार्डिंग केवल ऊर्ध्व प्रकार की लाइन पर की जाती है। केज गार्डिंग केवल ऊर्ध्व प्रकार की लाइन पर की जाती है। तो यहाँ दो ऑप्शन आपके सामने में है, तो ये देखिए दोनों ऑप्शन सही है कि गार्ड की तनन सामर्थ्यता जो है 635 किलोग्राम से अधिक होना चाहिए और केज गार्डिंग जो हम लोग करते हैं केवल ऊर्ध्व प्रकार की लाइन में करते हैं, जो ऑप्शन नंबर आपका सी सही है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर समझिए। तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है? तेरह नंबर क्वेश्चन में कर रहा है कि सिरोपरी लाइन पर प्रयुक्त गार्ड की तनन सामर्थ्यता, सिरोपरी लाइन पर प्रयुक्त गार्ड की तनन सामर्थ्यता डैश से अधिक नहीं होना चाहिए। कितना से अधिक नहीं होना चाहिए? सिरोपरी लाइन की बात की जा रही है तो सिरोपरी लाइन में प्रयुक्त गार्ड की तनन सामर्थ्यता 635 किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए, जो ऑप्शन नंबर आपका डी सही है। 635 किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर समझिए। केज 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 ग्राउंडिंग निम्न में से किस प्रकार की लाइन में की जाती है? केज जो हम लोग ग्राउंडिंग करते हैं, केज जो ग्राउंडिंग करते हैं निम्न में से किस प्रकार के लाइन में की जाती है? केज जो ग्राउंडिंग हम लोग करते हैं निम्न में से किस प्रकार के लाइन में की जाती है? तो सिर्फ वो सिर्फ वो ऊर्ध्व प्रकार की लाइन में हम लोग करते हैं, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। केज ग्राउंडिंग जो हम लोग करते हैं ऊर्ध्व लाइन में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन को समझिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि विद्युत वितरण प्रणाली में उपभोक्ताओं के लिए पांच तार वाली सिरोपरी लाइन स्थापित की जाती है जिसकी वोल्टता होती है। कह रहा है विद्युत वितरण प्रणाली में उपभोक्ताओं के लिए पांच तार वाली सिरोपरी लाइन स्थापित की जाती है जिसकी वोल्टता होती है, जिसकी वोल्टता होती है तो उसकी वोल्टता होती है 400 वोल्ट। विद्युत वितरण, विद्युत इलेक्ट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में करा है कि हम लोग उपभोक्ताओं के लिए पांच तार वाली सिरोपरी लाइन स्थापित की जाती है जिसकी वोल्टता होती है 400 वोल्ट, जिसकी वोल्टता होती है 400 वोल्ट, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर चलिए। सोलह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है 400 वोल्ट थ्री फेज सर्विस लाइन कहलाती है। 400 volt three phase service line कहलाती है। कौन सी सर्विस लाइन कहलाती है ये आपको बताना है कि 400 volt three phase service line वो निम्न वोल्टेजता लाइन कहलाता है। 400 volt three phase service line निम्न वोल्टता लाइन कहलाता है, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। सत्रह नंबर क्वेश्चन को समझिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि विद्युत उत्पादन केंद्र से ग्रिड स्टेशन तथा सब स्टेशन को विद्युत शक्ति आपूर्ति के लिए निम्न में से कौन सी लाइन उपयुक्त है। देखिए कह रहा है विद्युत उत्पादन केंद्र से ग्रिड स्टेशन तथा सब स्टेशन को विद्युत शक्ति आपूर्ति के लिए निम्न में कौन सी लाइन उपयुक्त है। निम्न में से कौन सी लाइन उपयुक्त है तो वो है उच्च वोल्टता लाइन। उच्च जैसे ही हम लोग विद्युत उत्पादन केंद्र से ग्रिड की ओर जोड़ेंगे और फिर ग्रिड से सब स्टेशन को विद्युत शक्ति आपूर्ति के लिए तो वहाँ पे हमको उच्च वोल्टता लाइन की लाइन उपयुक्त होगा, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। उसके बाद चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन को समझिए। अठारह नंबर देखिए क्वेश्चन में क्या कर रहा है। अठारह नंबर क्वेश्चन में कर रहा है जब एक ही खंभे पर वितरण लाइन तथा स्ट्रीट लाइन दोनों स्थापित हो तो दो खंभों की पारस्परिक परास डैश मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। कह रहा है कि जब एक ही खंभे पर वितरण लाइन तथा स्ट्रीट लाइन दोनों स्थापित हो तो दो खंभों की पारस्परिक परास डैश मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए, तो 45 मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए, जो ऑप्शन नंबर आपका बी सही है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर समझिए। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है किसी निम्न तथा मध्यम वोल्टता सिरोपरी लाइन का कोई भी चालक तार सड़क के सड़क के आर पार अवस्था में भूतल से डैश मीटर से कम ऊंचाई पर स्थापित नहीं किया जाना चाहिए था। कह रहा है कि किसी निम्न एवं मध्यम वोल्टेज सिरोपरी लाइन का कोई भी चालक तार सड़क के आर पार अवस्था में भूतल से डैश मीटर से कम ऊंचाई पर स्थापित नहीं किया जाना चाहिए था। तो कितना होना चाहिए था इसके बारे में कचरा पूछ रहा है कि भूमि तल से जो है ना उसकी ऊंचाई कितनी होनी चाहिए। तो उसकी भूमि तल से ऊंचाई होना चाहिए पाँच दशमलव पाँच दशमलव सात नौ एक, पाँच दशमलव सात नौ एक, सात नौ एक मीटर से कम ऊंचाई पर स्थापित नहीं किया जाना चाहिए। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि किसी भवन की छत से किसी निम्न व मध्यम वोल्टता लाइन के चालक तार की ऊर्ध्व ऊंचाई डैश मीटर से कम नहीं होना चाहिए। अब वहाँ सड़क की बात कर रहा था, लेकिन यहाँ भवन की बात कर रहा है। किसी भवन की छत से किसी निम्न एवं मध्यम वोल्टता लाइन के चालक तार की ऊर्ध्व ऊंचाई डैश से कम नहीं होना चाहिए था। तो कितना नहीं होना चाहिए था कम, यानी दो दशमलव चार तीन नौ मीटर से कम नहीं होना चाहिए किसी भवन की छत से ऊर्ध्व ऊंचाई। चलिए 21 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी भवन की छत से 33 किलो वोल्ट पारेषण लाइन की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए। किसी भवन की छत से 33 किलो वोल्ट पारेषण लाइन की न्यूनतम ऊंचाई होना चाहिए, तो कितना होना चाहिए? तो तीन दशमलव छः छः मीटर होना चाहिए, तीन दशमलव छः छः मीटर होना चाहिए। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन को समझिए। 22 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, 22 नंबर क्वेश्चन को समझिए। 22 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है भारतीय विद्युत नियम के अनुसार जब सेवा लाइनों को किसी गली या उसके पार किसी अन्य जगह पर किसी अचालक तार से संबंधित किया जाए तो लाइन का चालक या उसका कोई भाग एक निर्धारित ऊंचाई से अधिक पर नहीं लगाया जाएगा, नहीं लगाया जाएगा। जैसे कि ग्यारह हजार वोल्ट लाइन के लिए निर्धारित ऊंचाई क्या है, ग्यारह हजार वोल्ट के लिए कह रहा है कि निर्धारित ऊंचाई कितना होना चाहिए, इसके बारे में पूछ रहा है। तो तीन दशमलव नौ छः तीन मीटर से कम नहीं होना चाहिए। ये 22 नंबर क्वेश्चन को समझिए। कहता है भारतीय विद्युत नियम के अनुसार जब सेवा लाइन को किसी गली या उसके पार किसी अन्य जगह पर किसी अचालक तार से संबंधित किया जाए तो लाइन का चालक या उसका कोई भाग एक निर्धारित ऊंचाई से अधिक पर नहीं लगाया जाएगा। उसमें कह रहा है ग्यारह वोल्ट लाइन के लिए यह निर्धारित ऊंचाई क्या होती है, तो ग्यारह वोल्ट के लिए होता है तीन दशमलव नौ छः तीन मीटर। चलिए तेईस नंबर देखिए, तेईस नंबर क्वेश्चन को समझिए। तेईस नंबर क्वेश्चन में, तेईस नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या कर रहा है। तेईस नंबर में एक दो मिल, मिलान करने वाला है, एक तरफ क्या है युक्ति या साधन है, दूसरे तरफ उसका अधिकतम वोल्टता कितना होता है इसके बारे में बताना है। तेईस नंबर क्वेश्चन का देखिए, तेईस नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है, एक तरफ आपका युक्ति या साधन है, दूसरे तरफ अधिकतम वोल्टता है। जैसे जनित्र है, जनित की अधिकतम वोल्टता कितना होता है, देखिए कोई भी जनरेटर, जनित्र का अर्थ होता है जनरेटर, वो क्या होता है ग्यारह किलो वोल्ट होता है अधिकतम वोल्टता। फिर ग्रिड लाइन को देखिए, ग्रिड लाइन की बात की जा रही है, ग्रिड लाइन की जो होता है, ग्रिड लाइन की अधिकतम वोल्टता होती है 200 किलो वोल्ट, दो सौ, दो सौ किलो वोल्ट होती है। फिर है प्राथमिक वितरण लाइन, प्राथमिक वितरण लाइन की बात पूछी जा रही है तो प्राथमिक वितरण लाइन की होता है वोल्टता, प्राथमिक सॉरी प्राथमिक वितरण लाइन की भी वोल्टता होती है, वो होती है ग्यारह, ग्यारह किलो वोल्ट, वो भी होता है ग्यारह किलो वोल्ट। फिर मुख्य सर्विस लाइन की बात की जा रही है तो मुख्य सर्विस लाइन की वोल्टता होती है 400 वोल्ट, यानी ऑप्शन नंबर ए देखिए ये सही है, यानी जनित्र हो गया आपका 11 किलो वोल्ट। फिर देखिए ग्रिड लाइन हो गया, ग्रिड लाइन हो गया आपका 2000 किलो वोल्ट। फिर देखिए प्राथमिक वितरण लाइन जो होता है, प्राथमिक वितरण लाइन भी होता है आपका 11 किलो वोल्ट का। फिर मुख्य सर्विस लाइन जो होता है, मुख्य सर्विस लाइन होता है वो 400 वोल्ट का होता है, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि आप लोगों को आज का सेशन पसंद आया हो तो दिल से लाइक करें, शेयर करें। यदि हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आप लोगों को करंट नोटिफिकेशन मिलते रहे। मिलते हैं next day. Thank you class.